राजस्थान में आने वाले दिनों में हालात कैसे होने वाले हैं इन तस्वीरों को देख कर ही अंदाजा लगाया जा सकता है देखिए ये तस्वीर राजस्थान के बाधों की है जो गभी पानी से लबालब भरा रहता था लेकिन अब बाध में पानी तो दूर जमीन भी बंजर नजर आ रही है प्यास से सूखते हलक को दो भूद की तलाश है लेकिन पानी पाताल लोक पहुच चुका है चल संसाधन विभाग के आकणों से जो चौकाने वाली रिपोर्ट आई है वो आपको हिला कर रख देगी प्रदेश के 830 बाधों में से 761 बाध पूरी तरह से सूख शुके है राजस्थान में महज 5 फीजदी बाध ही ऐसे हैं जो मरुधरा की प्यास बुझा रही है क्योंकि 95 फीजदी बाध पूरी तरह से सूख चुके है सोचिए 22 में से 13 बड़े बाधों में पानी है जिसमें से राणा प्रताफ सागर, कोटा बैराज, माही बजाज सागर में पानी तो है लेकिन जैपूर समेत चार जिलो की लाइफ लाइफ लाइन कहे जाने वाले पीसलपूर बाध भी सूखने के कागार पर है पीसलपूर डैम में सिर्फ 7.8 शुन्य फीजदी ही पानी बचा है एक तरफ राजस्थान के लोग पानी के लिए तरस रहे हैं वहीं दूसरी तरफ बाधों में जल संकट गहरा गया है अजमेर संभाग के बाधों में महज 5 फीजदी पानी बचा है अलवर में 3 फीजदी भरतपूर में 6 फीजदी जबकी जैपूर के बाधों में केवल 6 फीजदी ही पानी बचा है ऐसे में राजस्थान में इस बार मानसून अच्छा नहीं रहा तो और भी ज़्यादा हालात खराब होने में देर नहीं लगेगी आशिश चोहान जी मीडिया जैपूर